वैंडरपंप रूल्स के सितारों ब्रिटनी कार्टराइट और जैक्स टेलर को लेकर चल रहे नाटक के नवीनतम घटनाक्रम में अलग हुए जोड़े को गुरुवार रात लॉस एंजल्स में जैक्स बार में मार्च मैडनेस पार्टी में अलग अलग पहुंचते देखा गया। अलग होने के बावजूद ब्रिटनी और जैक्सन दोनों ने अपने वाइल्ड कैट रंग पहने, जो दर्शाता है कि उनके बीच अभी भी मैत्रीपूर्ण संबंध हो सकते हैं। यह उपस्थिति ब्रिटनी द्वारा पिछले महीने अपने पॉडकास्ट when reality hits के एक एपिसोड में जैक्स से अलग होने की घोषणा के बाद आई है। ये जोड़ा पिछले कुछ वर्षों से एक साथ था और 2019 में शादी कर ली। हालांकि उनके अलग होने के कारणों का सार्वजनिक रूप से खुलासा नहीं किया गया है, लेकिन जोड़े के करीबी सूत्रों ने सुझाव दिया है कि उनके बीच कुछ समय से तनाव है। ब्रिटनी और जैक्स के अलग होने की खबर पर शो के प्रशंसकों की ओर से मिली जुली प्रतिक्रिया आई है। कुछ लोगों ने ब्रिटनी के लिए समर्थन व्यक्त किया है, जबकि अन्य ने सवाल किया है कि वह जैक्स के पिछले व्यवहार को देखते हुए उसके साथ क्यों जुड़ी रहेगी। अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या ये जोड़ा एक हो पाएगा या फिर इनका अलगाव स्थायी रहेगा। साथ ही ये कहना भी जल्दबाजी होगी कि क्या पार्टी में उनका एक साथ दिखना संभावित सुलह का संकेत देता है या वे केवल अपने दोस्तों की खातिर नागरिक संबंध बनाए रखने की कोशिश कर रहे हैं।